तो यहाँ पर फिर कंपटीशन स्टार्ट हो जाता है। टैच जब स्टेज पर आता है तो सभी लोग बहुत ज़्यादा उसके लिए शाउट करने लगते हैं। इसके बाद फोर्थ को दिखाया जाता है जो अपने लैपटॉप पर बिजी होता है। वहाँ पर बीम उसके लिए कुछ फूड लेके आता है और उसे पूछने लगता है क्या कर रहे हो तुम। फोर्थ उसे कहता है कुछ नहीं, बस तुम्हारे फ़ोटोज़ देख रहा हूँ, देखो कितने सारे लाइक आए हैं। फोर्थ उससे कहने लगता है सभी तुम्हें मैसेज कर रहे हैं कि तुम बहुत कूल और हॉट हो, तुम बहुत पॉपुलर हो बीम। बीम उसे कहता है नहीं, मैं इतना पॉपुलर नहीं हूँ, तुम ज़्यादा पॉपुलर हो क्योंकि तुम हॉट हो। यहाँ पे फोर्थ कहता है नहीं, तुम हॉट हो। यहाँ पे तभी कहने लगता है उससे बीम कि फा ने आज हमें क्लब में बुलाया है, क्या तुम मेरे साथ चलने वाले हो। फोर्थ कहता है ऑफकोर्स। और फोर्थ साथ में ये भी कहता है चलो तो आज रात पता लगा लेते हैं कि हम दोनों में से सबसे ज़्यादा हॉट कौन है। बीम कहता है कि तुम ही हो फोर्थ। फोर्थ कहता है मुझे तुम लगते हो। यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे से बैट लगा लेते हैं कि कौन सबसे ज़्यादा हॉट है, आज रात पता चल जाएगा। यहाँ पर कहने लगता है उससे फोर्थ, अगर तुम सबसे ज़्यादा हॉट हुए और मेरी बात सच निकली तो तुम क्या करोगे। बीम उससे कहता है जो तुम चाहो वो मैं तुम्हारे लिए करने को तैयार हूँ और तुम्हारे साथ कहीं भी जाने को तैयार हूँ। यहाँ पे फोर्थ कहता है ठीक है। तो यहाँ पे उन दोनों के बीच में इस बात को लेके शर्त लग जाती है। आगे हमें क्लब में दिखाया जाता है फा और उसके बाकी दोस्तों को। यहाँ पे फिर आ जाते हैं तैयार होके बीम और फोर्थ भी। दोनों एक दूसरे के क्लोज नहीं बैठते, थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके बैठते हैं। तो यहाँ पर ये देख के पा उनसे कहता है कि ये सब कुछ क्या हो रहा है, तुम दोनों एक दूसरे से इतना अलग क्यों बैठ रहे हो, क्या तुम दोनों की फ़ाइट हुई है। यहाँ पर वो दोनों मना कर देते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे पूछने लगता है किट भी, सो फिर क्या प्रॉब्लम है दोनों के बीच में, तुम तो हमेशा एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हो, एक दूसरे के क्लोज, तो आज इतना डिस्टेंस क्यों मेंटेन कर रहे हो। यहाँ पर उसके फ्रेंड कुछ कह पाते उससे पहले ही वहाँ पर एक लड़की आ जाती है जो फोर्थ से कहती है तुमने मुझे पहचाना, मेरा नाम जीजी है। यहाँ पर फोर्थ को उसके बारे में कुछ भी याद नहीं आता। तो यहाँ पे वो लड़की फ्लर्ट करने लगती है फोर्थ के साथ और कहती है मुझे अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दो ताकि मैं तुम्हें कॉल कर सकूँ। यहाँ पर फोर्थ ये चाहता तो नहीं है बट आज उसने बैट भी लगाई थी, सो इसलिए वो उस लड़की को अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे देता है। तो यहाँ पर वो लड़की thanks बोल के फोर्थ को चली जाती है। यहाँ पर बीम उस लड़की को काफ़ी ध्यान से देख रहा होता है। उस लड़की के जाने के बाद बीम कहने लगता है फोर्थ से कि तुम्हारा एक पॉइंट बन गया है। तो ये सब कुछ देखकर किट और फा पूछने लगते हैं ये सब कुछ क्या चल रहा है, कौन सा गेम खेल रहे हो तुम दोनों। यहाँ पर उन्हें बताने लगता है बीम, एक्चुअली हम दोनों के बीच में डील हुई है कि कौन सबसे ज़्यादा हॉट है। मैंने कहा था फोर्थ से कि वो हॉट है बट वो इस बात को मानने को तैयार नहीं है, इसलिए आज हम दोनों एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं ताकि ये पता लगा सके कि हम दोनों में से सबसे ज़्यादा हॉट कौन है। सो ये सारी बात सुन के किट कहने लगता है बीम से, इसका मतलब ये है हॉट फोर्थ हुआ तो तुम इस गेम को जीत जाओगे। बीम बीम कहता है हाँ।
बीम को देखते हैं जो जाके कॉर्नर में ड्रिंक करने लगता है। तभी वहाँ पर एक और पर्सन आ जाता है और जो बीम से बात करने लगता है, कहता है क्या तुमने मुझे पहचाना, मैं हमेशा तुम्हारी पोस्ट पे कमेंट करते रहता हूँ। यहाँ पर उसे कह देता है बीम, हाँ मैंने तुम्हें पहचान लिया है। यहाँ पर वो पर्सन कहता है मैं यहाँ पर अकेले आया हूँ, तो क्या तुम्हारे साथ ड्रिंक कर सकता हूँ। बीम भी यहाँ पर इस चीज़ के लिए एग्री हो जाता है। उन दोनों को साथ में बातें करते हुए फोर्थ और साथ में उसके फ्रेंड्स देख रहे होते हैं। तो यहाँ पे किट कहता है मुझे ये सब कुछ सही नहीं लग रहा है, वैसे तो बीम किसी से इन्वॉल्व नहीं होता, बट वो आज क्या कर रहा है। यहाँ पर कहने लगता है फा, मुझे लगता है आज की रात हम लोग फन नहीं करने वाले, कुछ गड़बड़ होने वाली है पक्का। यहाँ पर वो उसे कहने लगते हैं फोर्थ से कि तुम्हें जाके रोकना चाहिए बीम को, क्योंकि हमें वो पर्सन भी कुछ ठीक नहीं लग रहा है। किट यहाँ पर बोलता भी है फोर्थ से कि यहाँ पे कोई पंगा मत करना और इस प्लेस को बिल्कुल भी डिस्ट्रॉय मत करना, क्योंकि ये मेरे कज़िन का बार है। हम देखते हैं फोर्थ से बर्दाश्त नहीं होता कि वो बंदा इतना फ्लर्ट कर रहा है उसके बॉयफ्रेंड बीम के साथ, तो वो वहाँ पर ही पहुँच जाता है और बीम से कहने लगता है मैं इस गेम को हार गया हूँ, चलो मेरे साथ अब। यहाँ पर वो पर्सन कहता है कौन हो तुम और फालतू की इंटरफेयर क्यों कर रहे हो हम दोनों के बीच में, देख नहीं रहे हम दोनों साथ में ड्रिंक कर रहे हैं। यहाँ पर बीम कुछ नहीं बोलता, चुपचाप उनकी बातें सुन रहा होता है। यहाँ पर कहने लगता है फोर्थ उस पर्सन से, क्या तुम जानना चाहते हो मैं कौन हूँ, अच्छा होगा कि दूर रहो इससे। यहाँ पर वो पर्सन कहता है बीम से कि बीम तुम इससे दूर रहना, ये एक नंबर का प्लेयर है। यहाँ पर ये सुन के बीम हंसने लगता है और ड्रिंक करता है, बट कुछ बोलता ही नहीं है। यहाँ पर ये सब कुछ देख कर बहुत बुरा लगता है फोर्थ को, तो वो वापस आकर अपनी सीट पर बैठ जाता है। यहाँ पर उसे किट और फा कहने लगते हैं कि तुम दोनों के ये बेकार से गेम कहीं तुम्हारे बीच में प्रॉब्लम्स क्रिएट ना कर दे। फा भी यहाँ पर उससे यही कहता है जाके उससे बात कर लो और एक दूसरे के बीच में जो भी ये डिस्टेंस हो रहा है तुम्हारा हॉट के चक्कर में उसे ख़त्म करो। यहाँ पर किट कहता है कि जाओ और उससे बात कर लो। यहाँ पर कहने लगता है फोर्थ वो मेरी सुनने को ही तैयार नहीं है तो मैं क्या करूँ। किट उससे कहता है तुम उसके बॉयफ्रेंड हो तो बॉयफ्रेंड की तरह जाके वहाँ पे बात करो ना। यहाँ पर तभी वो लोग देखते हैं कि वो बंदा टच करने लगा है बीम को। यहाँ पर उसके फ्रेंड बताते हैं फोर्थ को, देखो वहाँ पर क्या हो रहा है। सो फोर्थ को गुस्सा आता है, वो फिर से वहाँ पर पहुँच जाता है और कहने लगता है उससे दूर हटो इससे। यहाँ पर वो पर्सन कहता है तुम फिर से आ गए, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी, बीच में आके बार बार हमें परेशान क्यों कर रहे हो। तो यहाँ पर फोर्थ हाथ पकड़ लेता है बीम का और कहता है इससे दूर रहो, ये मेरा बॉयफ्रेंड है। यहाँ पर वो पर्सन कहता है क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, पागल हो क्या तुम। यहाँ पर एकदम से मना कर देता है बीम भी और कहता है नहीं ये मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है, मैं इसे नहीं जानता। ये सुनने के बाद वो पर्सन और भी ज़्यादा बोलने लगता है। फोर्थ से कहता है हाथ छोड़ो इसका, ये मेरे साथ है, आज रात ये मेरे साथ रहने वाला है, दूर हट जाओ यहाँ से। ये सब कुछ सुन के फा को बहुत गुस्सा आता है। फा कहता है अभी बताता हूँ मैं तुम्हें।
यहाँ पर उसे रोकता है फोर्थ की फाइट मत करो, लेकिन वो पर्सन ही उल्टा उन पर हाथ उठा देता है। तो इस चक्कर में यहाँ पर सभी के बीच में फाइट हो जाती है। ये देखकर किट कहने लगता है ओ my God, ये लोग क्या कर रहे हैं, तुम लोग फिर से मेरे कज़न के बार को बर्बाद कर दोगे। इसके बाद फोर्थ और बीम को एक साथ बेडरूम में दिखाया जाता है, जहाँ पर बीम फोर्थ के फेस को चेक कर रहा होता है कि कहीं तुम्हें ज़्यादा तो नहीं लगी है। फोर्थ उससे कहता है नहीं, मुझे ज़्यादा नहीं लगी। फोर्थ यहाँ पर बीम से कहता है क्या तुम सच में आज रात उस पर्सन के साथ जाने वाले थे, मुझे बताओ। यहाँ पर बीम उससे कहता है नहीं, मैं उसके साथ कहीं नहीं जाने वाला था। फोर्थ कहता है फिर तुम उसके क्लोज क्यों थे इतने, मुझे बहुत बुरा लग रहा था। बीम उससे कहता है मैं सिर्फ तुम्हें जेलस करना चाहता था, इसलिए वो सब कुछ कर रहा था। यहाँ पर उसे कहने लगता है फोर्थ, आज के बाद तुम ऐसा कुछ मत करना, मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। भीम कहता है ठीक है नहीं करूँगा, लेकिन आज के बाद तुम भी किसी और के साथ फ्लर्ट मत करना। फोर्थ कहता है प्रॉमिस करता हूँ किसी के साथ कोई फ्लर्ट नहीं करूँगा। भीम उससे कहता है आज के बाद ऐसे नॉनसेंस वाले गेम भी खेलने की कोशिश मत करना मेरे साथ। फोर्थ कहता है कोई गेम नहीं खेलूंगा, पक्का प्रॉमिस करता हूँ, बट तुम कभी किसी के क्लोज मत जाना, मुझे बहुत जेलस फील हो रहा था उस टाइम। यहाँ पर फोर्थ से कहता है भीम ठीक है मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा। तो यहाँ पर दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो जाता है, तो वो दोनों प्यार से एक दूसरे को किस भी करते हैं। तो यहाँ पे फोर्थ कहने लगता है इसका मतलब ये हुआ कि हम दोनों ही हर्ट है। तो यहाँ पे फोर्थ कहता है मेरा रिवॉर्ड क्या होगा इस गेम को जीतने का। बीम उसे अपने फ़ोन में दिखाने लगता है टिकट्स और कहता है हम लोग साथ में जाएंगे घूमने के लिए जापान। ये सुन के यहाँ पे हैप्पी हो जाता है फोर्थ, कहता है वाओ तुम मेरे साथ जाने वाले हो, मैं बहुत खुश हूँ। बीम उससे कहता है तुम तो ऐसे बिहेव कर रहे हो कि कभी पहले जापान गए ही नहीं हो। यहाँ पर कहता है उससे फोर्थ गया हूँ बट कभी अपने बॉयफ्रेंड के साथ नहीं गया, इसलिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ। साथ में यहाँ पे उससे कहता है फोर्थ कि मुझे और भी गिफ्ट चाहिए, मेरे दूसरे रिवॉर्ड का क्या हुआ। और यहाँ पे वो उसके क्लोज जाके उसे किस करने लगता है। तो यहाँ पर भीम उससे दूर हो जाता है और कहता है अब कुछ नहीं, ये सब कुछ हम लोग जापान में जाने के बाद करेंगे। तो यहाँ पे फोर्थ कहता है जापान की तो बात की बात है, लेकिन मैं अभी रोमांस करना चाहता हूँ। ऐसा बोल के वो उसके क्लोज आने लगता है और उसे किस करने लगता है। तो यहाँ पे फिर बीम भी उसे नहीं रोक पाता। यहाँ पर उन दोनों के काफ़ी सारे रोमांटिक सीन भी दिखाए जाते हैं, बहुत ज़्यादा हॉट होते हैं, साथ में क्यूट भी। यहाँ पर दोनों ही एक दूसरे के प्यार में पूरी तरीके से खो जाते हैं।
सो गाइस, आपको ये वाला पार्ट कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.